Is the algal bloom. तो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट, चाहे वो फॉस्फेट हो या नाइट्रेट, अगर ये वाटर बॉडीज़ में किसी भी तरह से पहुंच रहे हैं, चाहे सरफेस रन ऑफ के थ्रू पहुंच रहे हैं या इंडस्ट्रियल वेस्ट के थ्रू पहुंच रहे हैं, तो ये बहुत सारे एल्गी या प्लैंक्टोनिक एल्गी जो फ्री फ्लोटिंग एल्गी होती हैं उनको फेवर करते हैं ग्रोथ करने के लिए। और जब वो बहुत ज़्यादा अबंडेंट हो जाती हैं तो वो फॉर्मेशन करती है algal bloom का। अब इनके बनने से या इनके बहुत ज़्यादा ग्रोथ होने से effect क्या आता है, तो ये वाटर बॉडीज़ का जो कलर है उसको चेंज कर देते हैं। इसके अलावा वाटर की क्वालिटी को चेंज कर देंगे, फिश मोर्टेलिटी कॉज करेंगे क्योंकि वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को ये अब्जॉर्ब कर लेते हैं। इसके अलावा कुछ excessive harmful toxic chemical release करते हैं जो ह्यूमन और दूसरे एनिमल्स के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है।